तो भाई लोग She Hulk का पहला एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार सीन्स भी आते हैं इसमें। बात करते हैं Episode 1 की स्टोरी की, तो स्टोरी स्टार्ट होती है वहाँ से जहाँ पे जेनिफर एक स्टेटमेंट तैयार कर रही होती है अपने केस के लिए, जहाँ पे वो She Hulk बन चुकी है। उसके बाद वो बाहर आते ही फोर्थ वॉल को ब्रेक करते हुए अपनी बैक स्टोरी बताती है कि वो She Hulk कैसे बनी। तो भाई बात है कुछ महीनों पहले की, जब वो और ब्रूस बैनर एक ट्रिप पे जा रहे हो, उनके सामने अचानक से एक स्कारियन शिप आ जाता है, जिसके कारण उन दोनों का एक्सीडेंट हो जाता है और गलती से ब्रूस बैनर का जो गामा रेडिएटेड ब्लड है वो जेनिफर के बॉडी में चला जाता है, जिसके बाद वो She Hulk बन जाती है। उसके बाद काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग सीन्स दिखाए गए हैं। उसके बाद ब्रूस बैनर उसको मैक्सिको ले जाता है, जहाँ पे उसने और टोनी स्टार्क ने मिलकर एक लैब बनाया हुआ है और वहीं पर वो जेनिफर लॉरेंस को ट्रेनिंग देगा कि कैसे She Hulk बन के वो समाज के बीच में रह सकती है। तो She Hulk को जब वो ट्रेनिंग दे रहा होता है तो वो अपनी एक सिलेबस निकालता है जिसको उसने लिखने में पूरे पंद्रह साल लगाए हैं। लेकिन जब वो बुक पढ़ना चालू करता है तो उसके बाद पता लगता है कि जेनिफर लॉरेंस जो है वो She Hulk बनने के बाद भी कॉन्शियस माइंड से ही काम करती है, जिसके कारण उसको ज़्यादातर चीज़ें सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जिसके बाद वो वापस अमेरिका आ जाती है अपने लोगों के काम में। उसके बाद जैसे ही वो अपनी स्टेटमेंट देने वाली होती है उसी टाइम कुछ कांड हो जाता है। बात करें इसके पॉजिटिव की तो Episode 1 जो है ना तो उतना फास्ट है कि तुम्हें सब चीज़ जल्दी जल्दी लगेगी, ना ही उतना स्लो कि तुम बोर हो जाओगे। एकदम मीडियम साइज़ में ही चलता है जिसमें तुम्हें ये काफ़ी मज़ा देगी। दूसरे पॉजिटिव की बात करें तो She Hulk और हल्क के बीच का जो इन्होंने बॉन्डिंग दिखाई है काफ़ी मस्त लगा है, खास करके उन दोनों ने जो मैक्सिको में कांड किए थे मिलकर अभी, वो भी काफ़ी देखने में मज़ा आया। तीसरे पॉजिटिव की बात करें तो इस शो की राइटिंग अभी तक तो काफ़ी सही लग रही है और कॉमेडी भी काफ़ी अच्छी है। चौथे पॉजिटिव की बात करूँ तो जब She Hulk फोर्थ वॉल को ब्रेक करके अपनी बैक स्टोरी सुनाती है वो देख के मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग ये शो लग रहा है अभी। पांचवें पॉजिटिव की बात करूँ तो ये शो के पहले एपिसोड में हमें हल्क के बारे में उतना पता लग जाता है जितने पिछले चौदह पंद्रह साल से हमें उसके बारे में पता नहीं लगा है। अगर कुछ नेगेटिव्स की बात करें तो वैसे तो ये मेरे को शो काफ़ी अच्छा लगा था, इसलिए मैंने इसके बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स को छोड़ दिया। लेकिन इसका वी एफ एक्स जो था हल्क और She Hulk का वो काफ़ी स्मूथ नहीं था, खास करके उनका जो बॉडी कैप्चर था वो इतना बढ़िया नहीं लग रहा था। अगर थोड़ा और टाइम वी एफ एक्स टीम वालों को मिलता तो शायद वो इसको सही कर सकते थे। बाकी एपिसोड बिल्कुल इंटरेस्टिंग था, तुम देख सकते हो। और हाँ, इस एपिसोड में एक पोस्ट क्रेडिट सीन भी है जहाँ पे She Hulk और हल्क मिलकर किसी टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं जो कि कैप्टन अमेरिका से रिलेटेड है, तो उसको जरूर देखना। और हाँ, इससे याद आया कि हल्क जो है She Hulk को बताता है कि हल्क होने का जो सबसे बड़ा फायदा है कि उनको चढ़ती नहीं है, लेकिन लास्ट में जो चीज़ हमने देखा पोस्ट क्रेडिट में वो देख के तुम हैरान ही हो जाओगे। अब इसको देखने के बाद मैं एपिसोड 2 के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बाकी देखते हैं Episode 2 में क्या होगा। बाकी अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही वीडियो के लिए। बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में। बाय।